नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट एंड दोस्त आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में। माय डियर फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, digital lending loan apps repayment नहीं किया तो अब क्या होगा हमारे साथ में, मैं आपको इसके बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। आपसे रिक्वेस्ट है आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, कहीं से भी आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। यदि आप वीडियो को स्किप कर देते हैं तो आपको अच्छे तरीके से समझ में नहीं आएगा जो मैं आपको इसमें इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। तो चलिए ज़्यादा वक्त ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। माय डियर फ्रेंड्स, मेरे पास में आप लोगों का बहुत ज़्यादा इस प्रकार का क्वेश्चन आता है कि सर मैंने फलाना लोन एप्लीकेशन से लोन ले लिया और अब मैं उसका भुगतान नहीं कर पा रहा हूं, आखिर मेरे साथ में क्या हो सकता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, यदि वो लोन एप्लीकेशन वो चाइनीज़ लोन एप्लीकेशन है, उसको आरबीआई के द्वारा प्रमाणित नहीं किया है, आरबीआई ने उसको ऑथेंटिकेट नहीं किया है, आरबीआई ने उसको लाइसेंस नहीं दिया है, तो देखिए वो लोन एप्लीकेशन कानूनी तौर पर आपका कुछ भी नहीं उखाड़ सकती। ये बात मैं आपको स्पष्ट रूप से क्लियर कर देता हूँ। ठीक, अब आती है बात जो आरबीआई ऑथराइज्ड एप्लीकेशन है, मतलब जिस जिनके जिनको लोन देने की पूरे तरीके से अनुमति है आरबीआई की तरफ से, आरबीआई ने उन्हें लाइसेंस दिया है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, उन एप्लीकेशन के पास में यदि आपको लोन देने का अधिकार है तो अपने लोन की वापसी लेने का भी पूरा अधिकार है। समझ गए हैं? तो देखिए अगर लीगली तौर पे बात की जाए, जो हम देखते आ रहे हैं अब तक, जो पिछला हमारा एक या दो साल का एक्सपीरियंस है, हालांकि मेरा तो देखिए किसी ज़्यादा एप्लीकेशन से लोन वोन था ही नहीं, आप लोगों के सामने था जो भी था, एक दो एप्लीकेशन थे और उनको प्रॉपर तरीके से मैंने एक्सप्लेन करके आपको बता ही दिया था क्या सारी चीज़ें थी, क्या था। बट गाइस जो और व्यक्ति बताते हैं हमारे आ, मतलब कमेंट बॉक्स में भी हमें ईमेल करके बताते हैं, तो देखिए जो digital lending loan application है ये कोर्ट तक तो नहीं जा सकती, ये मैं आपको स्पष्ट रूप से क्लियर बता देता हूँ। ये जितनी भी ये सात दिन और पंद्रह दिन के लिए लोन प्रोवाइड कराती थी, ये मतलब दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार तक का जो मेरे देखने में आया, तो कोर्ट तक तो ये देखिए नहीं जा सकती। लेकिन गाइस देखिए मैं आपको एक सजेशन दूंगा, अगर आपके साथ में उत्पीड़न हुआ है और आपने अपना पेमेंट उत्पीड़न की वजह से रोका हुआ है, तो देखिए आपने यहाँ पर एक मिस्टेक की हुई है। देखिए आपको पता होगा ये एप्लीकेशन एक आरबीआई ऑथेंटिकेटेड है, ठीक है। अगर आप इसका पैसा नहीं देते हैं तो ये आपकी फाइनेंशियल डेथ कर देंगे। जैसा कि मैंने कल की वीडियो में ही बताया था कि कुछ लोन एप्लीकेशन क्या कर रही हैं, लोन को राइट ऑफ कर रही हैं। तो देखिए गाइज मैं आपको बताऊं, एप्लीकेशन ये सिर्फ और सिर्फ आपके सिविल को पूरे तरीके से इम्पैक्ट कर सकती हैं और आपके लोन को राइट ऑफ कर सकती हैं, यानी कि ये आपकी फाइनेंशियल डेथ कर सकती हैं जो एप्लीकेशन आरबीआई ऑथराइज्ड हैं, और जो ऑथराइज्ड नहीं है वो आपका कुछ नहीं कर सकती। ये मैं आपको स्पष्ट रूप से क्लियर बता दूं। अब गाइज समस्या कहाँ जाती है, देखिए आप लोग मतलब किस तरीके से इनके चक्कर में फंस सकते हैं, मैं आपको बताता हूं। देखिए दो कैटेगरी के लोग होते हैं, मतलब दो कैटेगरी के डिफॉल्टर होते हैं, एक तो विलफुल डिफॉल्टर, एक जेन्युइन डिफॉल्टर। अब देखिए, आपके पास में कोई रियल समस्या है और रियल समस्या के चलते आपने लोन लिया, लोन का भुगतान नहीं किया है, तो चलिए भाई उसमें तो कोई इतनी बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन गाइस जिनके पास में पैसा है और वो इनका भुगतान नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, उनके लिए समस्या वाली बात हो जाएगी, उनको दिक्कत हो सकती है बहुत ज़्यादा। मैं आपको ये बात स्पष्ट रूप से क्लियर बता देता हूँ। इसीलिए मेरे दोस्त, आप लोगों के पास में अगर पैसा है तो इनका पैसा दे करके अपना मतलब पीछा छुटाएं, अदरवाइज नहीं है तो भाई देखिए कोई कुछ आपका उखाड़ ही नहीं सकता, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब गाइज बात एक ये भी आ रही है, जिनके साथ में उत्पीड़न हुआ है वो क्या करे, उनके लिए क्या प्रोसेस है। देखिए आपके पास में एक अच्छा खासा प्रोसेस है। आप एक काम करें, आप पहले तो उन एप्लीकेशंस के खिलाफ शिकायत दर्ज कराएं कंज्यूमर फोरम में, पूरे तरीके से उनकी पॉलिसीज़ को लेकर के, भाई आपको लोन वगैरह कैसे दिया और फिर उसके बाद में जो उत्पीड़न हुआ, उत्पीड़न के लिए तो पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराएं, ठीक है। उसके बाद में एप्लीकेशन से प्रॉपर तरीके से सॉल्यूशन लें कंज्यूमर फोरम के द्वारा, ठीक है। अब गाइज बात यहाँ पर एक समस्या वाली आ जाती है, बहुत सारे लोग कहेंगे हमारे पास में तो कोई एविडेंस ही नहीं है, हम शिकायत कैसे दर्ज कराएं। अरे भाई आपको बता दूं मैं, इनकी पॉलिसीज़ वगैरह जो हैं ये अपने अबाउट सेक्शन में लिखती कुछ हैं और बताती कुछ हैं, आप उनमें भी जा करके देख करके कंज्यूमर फोरम में शिकायत दर्ज करा सकते हैं। और जिसके पास में उत्पीड़न के प्रूफ हैं वो व्यक्ति क्या करे, वो व्यक्ति जाकर के पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराए। बट ये सब करने से पहले आपको एक काम करना होगा। देखिए आप पहले सारी जानकारी एप्लीकेशन को दें कि भाई देखिए आप लोगों ने मेरे साथ में इस प्रकार से मानहानि की है और आप लोगों को सॉल्यूशन देना होगा। यदि आप सॉल्यूशन नहीं देते हैं तो इसके लिए मैं अपने राइट के अनुसार कंज्यूमर फोरम में शिकायत आपके खिलाफ दर्ज करा रहा हूं। तो गाइज उसमें एप्लीकेशन को भी पहले सूचना मिल जाएगी बाय ईमेल। अगर एप्लीकेशन नहीं सुनती है तो फिर भैया आप करा सकते हैं जा करके। तो भैया सिंपल सी बात ये निकल करके आती है, अगर आपने इनसे लोन लिया है तो ये आपको मतलब सिविल ऑफेंस के तहत आपके ऊपर कार्रवाई कर सकते हैं जो रजिस्टर्ड हैं, और जो रजिस्टर्ड नहीं है तो भैया वो कुछ नहीं कर सकती। मैं आपको स्पष्ट रूप से बता दूं, देखिए अगर किसी व्यक्ति के साथ में गलत हुआ है उस व्यक्ति को कभी भी चुप नहीं बैठना चाहिए। मैं आपको हमेशा कहता हूं कि भाई अगर आपके साथ में गलत किया है इन कंपनियों ने तो इनको खुल करके जवाब दो, ना कि चुप बैठो। अब देखिए 2000, 3000, 4000 के लिए क्या हुआ, हमारा एक तो सिबिल खराब हुआ, सिबिल इंपैक्ट होगा, ठीक है। दूसरी बात कहीं से कभी लोन नहीं मिलेगा, फाइनेंशियल डेथ हो गई। तो इससे अच्छा 2000 4000 के चक्कर में अपना सिबिल ना खराब करके इनके ऊपर मानहानि का दावा क्यों ना ठोकें जो आपके साथ में गलत किया है। आपको बेनिफिट भी वहाँ से मिलेगा, आपको पैसा भी मिलेगा कंपनी से अगर सही सारी चीज़ फुलफिल हो जाए पाई जाती हैं तो। तो बस मैं आपसे यही कहना चाहूँगा इस वीडियो के माध्यम से। और कोई क्वेरी हो तो कमेंट में ज़रूर लिख दें और बाकी ईमेल में आप ज़रूर लिख दें। धन्यवाद, फिर मिलूंगा किसी और वीडियो में। अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। वीडियो अच्छी लगी है लाइक शेयर और चैनल पे कमेंट करके अपना इशू हमें ज़रूर बताएं, ठीक है गाइज। और गाइज आपको मैं एक बात कहना चाहूँगा, अगर आप मल्टी लेवल मार्केटिंग से रिलेटेड, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, एजुकेशन से रिलेटेड, टेलीकॉम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन प्राप्त करना चाहते हैं तो आप राहुल निमेश YouTube channel पर जाकर के इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। क्योंकि देखिए हमारे दो चैनल हैं, एक JAI JANSHAKTI के नाम से, एक राहुल निमेश के नाम से। JAI JANSHAKTI पे यहाँ पर फाइनेंसिंग से रिलेटेड जानकारी दी जाती है और राहुल निमेश पर टेक्नोलॉजी, मल्टी लेवल मार्केटिंग और जो ऑनलाइन स्कैम होते हैं मल्टी लेवल मार्केटिंग से रिलेटेड और टेलीकॉम से रिलेटेड ये जानकारियाँ दी जाती हैं। फिर मिलूंगा किसी और वीडियो में। Thank you.